Hello dear students, today we start geography 7 chapter humidity and rainfalls. Means हमारा आज का जो चैप्टर है वो ह्यूमिडिटी और रेनफॉल होगा, जो आपका हमारे जो एटमॉस्फेयर का एक पार्ट है उसका एक इम्पॉर्टेंट भाग है ये आपका ह्यूमिडिटी और रेनफॉल्स दोनों हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अर्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो स्टार्ट करते हैं तो हम देखते हैं कि water is found in its gaseous form that is as water vapours in the atmosphere. Means आपका जो हमारा क्या है वाटर है, जो गैसियस जो फॉर्म्स होते हैं, हमें पता है कि वाटर के जो थ्री डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, आपके जो वाटर जो लिक्विड होता है, फिर आपका जो गैसियस जो फॉर्म है उसमें वाटर वेपर्स आते हैं, then आपके सॉलिड फॉर्म में आपके आइस आता है। सो, जो वाटर वेपर्स है वो गैसियस फॉर्म है और वो जो वाटर वेपर जो है हमारे एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर्स के रूप में वाटर अवेलेबल होता है। Then when water is heated intensely, it turns into water vapor. This process is called evaporation. Means आपका जैसे जैसे वाटर गर्म होते जाता है, बहुत ज़्यादा हीट के कारण से, सनलाइट के कारण से या फिर डिफरेंट जो फैक्टर्स उसके कारण से, तो ये जो हमारा वाटर है वो वाटर वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है और जिसको ये जो हीट से गर्म होकर वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होने का जो प्रोसेस है उनको हम इवेपोरेशंस के रूप में जानते हैं। Then the water vapors or moisture in the atmosphere plays a very important role in our life. Moisture is the atmosphere cause the formation of clouds, rains, snow, hail and silt. Means आपका जो ये जो वाटर वेपर्स है जिसको हम मॉइस्चर के रूप में भी जानते हैं, तो हमारे एटमॉस्फेयर में वो इम्पोर्टेंट रोल करता है। हमारा जो लाइफ है वहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी जो मॉइस्चर है, जो वाटर वेपर्स होते हैं जो एटमॉस्फेयर में जाते हैं और उसी से आपके जो डिफरेंट जो आपके पार्टिकल्स होते हैं एटमॉस्फेयर में, धूल के कण होते हैं और जो डिफरेंट टाइप के छोटे छोटे मिनरल्स होते हैं जो उड़ते रहते हैं हवा में, उसी पर वो चिपक कर वहाँ पर वो पकड़ कर उसको वो क्लाउड्स का जो फॉर्मेशन होता है, फिर जो क्लाउड्स वाटर साइकिल हमने स्टडी किया है तो उसके माध्यम से रेन्स के रूप में स्नो, हैल या सिल्ट है, इसको प्रिटी प्रिटिपेशंस के रूप में वो हमारे अर्थ में फिर से वापस आ जाता है क्या वाटर। सो, ये तो हमारा वाटर वेपर्स। Then हम जो देखते हैं ह्यूमिडिटी। अब ये ह्यूमिडिटी क्या चीज़ है? So humidity is the amount of water vapours और मॉइस्चर इन the air. यानी हमारा जो ह्यूमिडिटी है वो क्या है, तो अमाउंट ऑफ वाटर वेपर्स या फिर जो मॉइस्चर है जो हमारे एयर्स में होता है। The more water vapours there in the air, the greater the humidity of the air.
मीन्स हमारा जो वाटर वेपर्स है, एयर है, सो वहाँ पर क्या होगा, अगर तो मोर वाटर वेपर, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर वेपर्स होगा तो वहाँ पर ह्यूमिडिटी भी है एयर का वो ज़्यादा होते जाएगा। Then humidity varies greatly from place to place, यानी आपका जो ह्यूमिडिटी है वो सभी जगह समान नहीं होता है, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप से हमारे ह्यूमिडिटी पाए जाते हैं। In some area such as desert the amount of water vapours in the air can be almost zero. In other place such as coastal areas the and rain forest water vapours can make up almost 4% of total volumes of air. Means आपका अलग-अलग जगह पर वाटर वेपर डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। जहाँ पर वाटर की अबिलिटी ज़्यादा है, उसके आसपास वाटर अवेलेबल ज़्यादा है, तो वहाँ पर वाटर वेपर्स का अमाउंट ज़्यादा होगा, यानी वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी। जहाँ पर वाटर की कमी है वहाँ पर ह्यूमिडिटी कम होगी। जैसे डेजर्ट एरिया में वाटर बहुत ही लो होता है या फिर होता ही नहीं है, सो वहाँ पर वाटर वेपर्स लगभग आपके ज़ीरो होते हैं, ह्यूमिडिटी वहाँ पर ज़ीरो होता है। बट आपके जो जहाँ पर कोस्टल एरियाज या फिर रेन फॉरेस्ट है जहाँ पर आपके वाटर ज़्यादा होते हैं, सो वहाँ पर आपका क्या होता है, ह्यूमिडिटी बहुत ही ज़्यादा होता है। उसमें वाटर का जो अमाउंट है, उसमें जो वॉल्यूम है आपका वाटर वेपर्स का वो 4% तक हो जाता है। On a day when humidity is high the sweat from our body does not evaporate and we tend to feel sticky and uneasy. यानी आपका जो जहाँ पर ह्यूमिडिटी हाई होता है वहाँ पर क्या होता है, तो हमारा जो बॉडी है वहाँ से इवापोरेट नहीं हो पाता है, यानी वहाँ से आपका क्या नहीं निकल पाता, पसीना आपका बाहर नहीं आ पाता है, जिससे हमारा जो हमें स्टिकी या फिर अनईजी हम फील करते हैं। On other hand if the air is very dry our skin get dry and our lips start to crack. यानी आपका जो हमारा हवा जो ड्राई हो जाता है, यानी वहाँ पर आपके जो नमी अवेलेबल है, फिर ठंड के समय देखते हैं तो हमें बहुत ठंड का एहसास होने लगता है हमारे आसपास, तो इसके कारण से हमारे बॉडी से बाहर नहीं निकल पाता है, क्या हमारा बॉडी से इवापोरेशन का प्रोसेस नहीं होता है और हमारे जो स्किन है वो भी ड्राई होने लगता है, हमारा जो लिप्स है वो क्रैक्स होने लगता है, इसलिए ठंड में जो है हमारा वो फटने लगता है, ओठ फटने लगता है, हमारे हाथ पैर में क्रैक्स दरारें आ जाती है। सो वो इसी कारण से होता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाता है। अब ह्यूमिडिटी है उसको मेज़र करने के लिए कुछ जो डिफरेंट आपके जो है क्या बताए मेज़र बताए गए हैं। तो humidity can be measure in several ways of this the most common are the absolute humidity और आपके रिलेटिव ह्यूमिडिटी। अब एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या होता है, this is the amount of water vapours present in Unit volume of air and it and is usually express in kilogram per cubic meters. यानी आपका ये एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी है तो इसमें जो वाटर अमाउंट जो वाटर वेपर्स का अमाउंट जो प्रेजेंट होता है, जितना आपका वॉल्यूम ऑफ एयर है उसमें कितना जो अमाउंट है आपका ह्यूमिडिटी है वो उसको डिपेंड, तो उसको कहा जाता है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। इसको किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में, यानी एक क्यूबिक मीटर है वहाँ पर आपका कितना वाटर वेपर्स अवेलेबल है वो आपका एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कहलाएगा। बट रिलेटिव ह्यूमिडिटी में क्या होगा, this is a measure of how dry और moist the air is. It is the ratio of the amount of water vapors in the air to the total amount of water vapors the air can carry at that temperature and pressure. Relative humidity is expressed as a percentage. Means आपका जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी की हम बात करें तो वहाँ पर हम डिसाइड करते हैं कि जो एयर है वो कितना ड्राई है और मॉइस्ट है। यहाँ पर जो रेशियो का डिपेंड करता है कि जो अमाउंट वाटर वेपर्स आपका टोटल अमाउंट कैरी कर सकता है उसमें कितना है। जस्ट हम यहाँ पर एक जो ये हमारा क्या है, हम एक बाउल लेते हैं, गिलास, एक चलिए एक हम बाउल ले लिए, सो वहाँ पर आपका कितना हम वाटर यहाँ पर फिल कर सकते हैं, इसका जो फिल करने का हम एक जो हमारा बाउल है तो हम यहाँ पर पूरा यहाँ तक वाटर फिल कर सकते हैं। बट यहाँ पर क्या होगा, तो ये जो जनरली आपका यहीं तक फिल है, इतना ही आधा फिल है, सो ये आधा ही फिल है, तो यहाँ पर आपका कहलाएगा रिलेटिव ह्यूमिडिटी, यानी इसका जो रिलेटिव इतना ही होगा, है ना। पूरा फिलअप करने का इसका यहाँ तक कैपेसिटी है, बस इसमें आपका इतना ही फिलअप है, इतना आधा फिलअप है, तो ये आपका कहलाएगा relative humidity. Then the amount of water vapors can hold depends on its temperature. The cooler it becomes, the less water the air can hold. The temperature at which the amounts of water vapors in the air is it is air is at its maximum limit is called the dew point of the air. यानी आपका जो वाटर वेपर्स है वो डिपेंड करता है कि जो उसका जो टेम्परेचर, वाटर जितना आपका जो एयर जितना ज़्यादा क्या होगा, गर्म होगा, उसकी कैपेसिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। बट आपका वाटर जित आपका सॉरी एयर जितना ठंडा होगा उसकी कैपेसिटी उतनी ही कम हो जाएगी किसको, वाटर वेपर्स को कैरी करने में, क्योंकि गर्म हवा है तो वो ज़्यादा आपका क्या कर लेगा, उसको कैरी कर सकता है। और यही होता है कि जो जैसे जैसे उसका जो कैरी करने की क्षमता खत्म होती जाती है, हवा, हवा जो है और ठंडी होते ऊपर जो होते होते जाती है, तो जो कैरी करने की क्षमता उसकी खत्म हो जाती है, तो उसका कहलाता है क्या, ड्यू पॉइंट। यानी वो जो लास्ट जो कैपेसिटी उसका खत्म हो जाता है और वाटर उसमें अवशोषित करने को, उसको धारित करने का एयर का, तो वो कहलाता है उसका ड्यू पॉइंट।
If the temperature of the air falls below the dew point the water vapour start condensing. यानी आप इसके बारे में वाटर साइकिल में स्टार्ट ऑलरेडी स्टडिंग कर ली है। सो जो उसका ड्यू पॉइंट तक टेम्परेचर जो है आपका पहुँच जाता है, या फिर ड्यू पॉइंट में एयर्स का जो पहुँच जाता है, एयर्स वहाँ ड्यू पॉइंट में चला जाता है, यानी उसकी जो वाटर वेपर्स को कैरी करने, उसको और अवशोषित करने की क्षमता खत्म हो जाती है, तो आपका जो वाटर वेपर्स है वो कंडेंसिंग जो स्टार्ट हो जाता है, यानी एक जगह इकट्ठा आइस के रूप में वो कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है। सो, अब जो हमारा नेक्स्ट आएगा क्या, कंडेंसेशन। ये तो हमने ह्यूमिडिटी के बारे में देखा और उसे कैरी करने के बारे में देखा। अब जो नेक्स्ट जो वीडियो होगा, होगा हम उसमें देखेंगे condensation. So okay, thank you.